हेलो फ्रेंग्स आज मैं आपको मदूर वड़ा बनाना बता रही हूं मदूर वड़ा के लिए ये हमें समगरी चाहिए एक कप हमने चावल नाटा लिया है हाफ कप सूजी एक चोथाई कप मैदा एक प्याज को हमने बारी काट लिया है हरी मिर्ची तीन हरी मिर्च लिया है धनिया कप लिया है उसे भी बारी काट लिया है और कड़ी एक छोटी चमच हमने तिल लिया है एक छोटा टुकडा बटर कर एक छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर नमा स्वात के अनुसार ले लेंगे वन पिंच अजवाइन लेंगे यह आप्शनल है मदूर बड़ा के लिए हम दो तैयार कर लेते हैं चावल कांटा सुजी मैदा तिल लाल मिर्च पाउडर हरी मिर्च प्याज कड़ी लीप धरा दुनिया डाल लेते हैं अजवाइन नमक डाल देते हैं स्वात के नुसार और यह बटर डाल देते हैं पहले अच्छे से मिक्स कर लें अब थुड़ा फुड़ा पानी डालके इसके आटे को तैयार करें कड़ा गूंदना ऐसे डो तैयार हो चुका है अब हम इसके वड़ा बनाते हैं असलोई बना और हाथ में खरीकासा ओइल लगाने, आथ से पतला पतला फेला ले, बना बना के रखते हैं इसी तरह देगी होगे, इसे हमें पतला ही बनाना है, कडाई में हमने तेल लिया है तेल अच्छा से गरम हो गया है अब हम प्राइ करते हैं प्लट प्लट के गोल्डन ब्राउं कर लेगे अच्छी से एकदम गोल्डन ब्राउं हो गया है अब हम इने प्रेपर नप्किन पे निकाल लेगे अब ब्रेप पास्ट या स्मैक स्कृट में खा सकते हैं इसे आप तीन से चार दिन दखकर खा सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी बहुत ही अच्छा बना है आप भी घर पर जरूर ट्राइ करें अगर आपको अच्छा लगे तो मेरी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज अजे जढ़ाएब, शेयर आपको अच्छाइब, शेयर जढ़ाई बहुत हैं यह दो जब को रहां हैं, जढ़ाएब, शेयर निट तो मेरी लाइक, सब्सक्राइब, खिसे एज़ाई हूए जचाइ, भी बहुत हैं अज़ाएब, चलाईब, शेयर शेएब, चान्क्राइब